जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आगे कंटिन्यू करेंगे क्वेश्चन नंबर 16 से क्वेश्चन नंबर 30 तक 15 क्वेश्चंस जो कि भारत के संविधान से संबंधित होंगे। आप सभी को मैं पहले भी बता चुका हूं कि ये जो क्वेश्चंस हैं आपके आने वाले एग्जाम्स जैसे कि आर्मी, एयरफोर्स, नेवी या फिर आप किसी भी पैरामिलिट्री फोर्सेस जो कि एसएससी जीडी के अंतर्गत जिनकी भर्ती होती है उनकी तैयारी कर रहे हैं, तो आपके लिए ये वीडियो जो है दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप अपने अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस जरूर करें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है आपका ऑप्शन ए सी राजगोपालचारी भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे। क्वेश्चन नंबर दो, भारतीय संविधान के रचनाकारों ने उपराष्ट्रपति का पद किस देश से, किस देश के संविधान से ग्रहण किया? तो भारतीय संविधान के जो रचनाकार थे उन्होंने भारत का जो उपराष्ट्रपति का पद है दोस्तों वो किस देश के संविधान से ग्रहण किया है? तो आप सभी को बता दें क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है ऑप्शन सी संयुक्त राज्य अमेरिका। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारतीय संविधान वकीलों का स्वर्ग क्यों कहा जाता है? जो भारत का संविधान है दोस्तों इसको वकीलों का स्वर्ग कहा जाता है, तो ऐसा क्यों कहा जाता है? तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है आपका ऑप्शन डी दुर्बोध एवं स्पष्ट भाषा। इसका मुख्य कारण है जिसके कारण दोस्तों वकीलों को सॉरी वकीलों का स्वर्ग कहा जाता है भारतीय संविधान के लिए। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत की सर्वोच्च विधि क्या है? भारत की सर्वोच्च विधि क्या है? तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है संविधान। भारत की जो सर्वोच्च विधि है दोस्तों वो संविधान है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, इकहरी नागरिकता की दृष्टि से भारत ने किस संविधान का अनुकरण किया है? क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है ऑप्शन ए कनाडा का संविधान। आप सभी को दोस्तों पता होगा कि भारत के संविधान के लिए उधार का थैला कहा जाता है, क्योंकि भारत का जो संविधान है इसमें बहुत सारे देशों के संविधान से कुछ जो है वो पॉइंट्स लिए गए हैं, इसलिए भारत के संविधान के लिए उधार का थैला भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जब देश आज़ाद हुआ तब यहाँ कितनी रियासतें थीं? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन डी पाँच सौ बासठ रियासतें थी जब भारत पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ था।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारत किस गोलार्ध में स्थित है? भारत किस गोलार्ध में स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो सही आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन बी, उत्तरी गोलार्ध। भारत जो है दोस्तों वो उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। क्वेश्चन नंबर एट है, भारत किस महाद्वीप के अंतर्गत आता है? भारत किस महाद्वीप के अंतर्गत आता है? तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, एशिया। भारत जो है दोस्तों वो एशिया महाद्वीप के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत का क्षेत्रफल कितना है? दोस्तों ये जो क्वेश्चन है आपका आर्मी जीडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन बार बार आपके जो जीडी का एग्जाम होता है आर्मी का उसमें रिपीट होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का दोस्तों सही आंसर है आपका ऑप्शन सी, बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर भारत का जो है वो क्षेत्रफल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस है, भारत में राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन करने का अधिकार किसके पास सुरक्षित है? भारत के जो राज्य हैं उनकी सीमाओं में परिवर्तन करने का जो अधिकार है दोस्तों वो किसके पास है? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है ऑप्शन ए, संसद। भारत की संसद जो है वो किसी भी राज्य की सीमा में जो है दोस्तों परिवर्तन कर सकता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ चलने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर आपको डेली बेसिस पे सभी वीडियोस की जो है वो पीडीएफ फाइल उपलब्ध कराई जाती हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, नागालैंड राज्य की स्थापना कब हुई? नागालैंड राज्य की स्थापना कब हुई? तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही आंसर है ऑप्शन सी, उन्नीस सौ इकसठ। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारतीय नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया? भारतीय नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर बारह का सही आंसर है ऑप्शन बी, उन्नीस सौ पचपन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया था? नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही आंसर है उन्नीस सौ छियासी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, कोई भारतीय नागरिक बिना राष्ट्रपति की अनुमति के विदेशी पुरस्कार ग्रहण नहीं कर सकता। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में इसकी व्यवस्था की गई है? ठीक है, तो दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए, अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं कि जो हमारे देश के खिलाड़ियों के लिए, एक्ट्रेस के लिए या फिर जो भी हैं जिनके लिए विदेशी पुरस्कार मिलता है, तो ये विदेशी पुरस्कार बिना राष्ट्रपति की इच्छा के या उससे परमिशन लिए बगैर ग्रहण नहीं कर सकते। तो आपको बताना है दोस्तों, आज का क्वेश्चन ये है कि ये जो प्रावधान है वो भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में इसकी व्यवस्था की गई है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर है ऑप्शन ए, अनुच्छेद अठारह।
क्वेश्चन नंबर 15 है, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का उल्लेख करते हुए निम्नलिखित में से किस देश का अनुसरण किया गया है? भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का उल्लेख करते हुए निम्नलिखित में से किस देश का अनुसरण किया गया है? तो क्वेश्चन नंबर 15 के ऑप्शन हैं आपके option A France, option B England, option C America and option D Australia. तो क्वेश्चन नंबर जो 15 का सही आंसर है वो है ऑप्शन सी अमेरिका। ठीक है, तो ये थे दोस्तों 15 क्वेश्चन जो कि भारत के संविधान से संबंधित थे। और हमारे जो चैनल है इस पर दोस्तों एक सीरीज हमने चलाई है जिसमें आपके लिए भारत के संविधान के हम 1000 क्वेश्चंस कराएंगे। ठीक है, और उसके साथ साथ जो हम डेली अपनी वीडियो अपलोड करते थे वो होती रहेगी। ये जो है वीडियो वो एक्स्ट्रा वीडियो आपके लिए मिलेगी। तो दोस्तों ये थे आज के 15 क्वेश्चन। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बता दिया करो। मैं आपसे डेली बोलता हूँ कि कमेंट करके बताया करें। अगर वीडियो में कुछ सुधार की ज़रूरत है तो भी आप बताएं, मैं आपकी जो सजेशन होगा उस पर अमल ज़रूर करूँगा, लेकिन आप लोग बताते नहीं हो। तो कृपा करके दोस्तों जो भी सजेशन है आपकी तरफ से बताया करें। अगर आपको क्वेश्चंस कम करने हैं, बढ़ाने हैं, क्वेश्चन का लेवल अप या डाउन करना है तो भी आप मुझे बता सकते हैं। ठीक है, या फिर आप कोई टेस्ट सीरीज चाहते हैं, जो भी आपके मतलब आपके दिमाग में कुछ पॉइंट्स आते हैं तो मुझे बताइए, मैं उनको लेकर ज़रूर आऊँगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। एक बार आपको फिर से बता दूं कि आप अगर इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।